हाय फ्रेंड्स, आज मैं बात करने जा रहा हूँ कि आप डिग्रीज से radians में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं और आप radians से Degrees में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल ट्रिक है, अब SSC CGL इन सब के प्रिपरेशन के लिए बहुत ही काम में आने वाला है। तो आपको मैं बता देता हूँ कन्वर्सन के लिए आपको कैसे करना है Degrees to radian, radians. Okay, तो Degrees to radians के लिए कुछ भी नहीं करना है, पहले आपको समझना है 180 डिग्री, जिसको हम लोग पाई भी बोलते हैं, ठीक है। तो अभी आपको समझना यही है कि 180 डिग्री को हम लोग पाई बोलते हैं। अभी इससे आगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको करना क्या है एक्चुअली। तो पहले मैं आपको बता दूं कि आपको डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करना है। तो जब भी आप डिग्री से रेडियन में कन्वर्सन होता है ना, तो पाई बाई 180 डिग्री हो जाता है, ठीक है। इसका ये एक तरीका है radians के लिए। जब भी हम लोग डिग्री से radians में कन्वर्शन करते हैं तो हम लोग हमेशा पाई बाई 180 डिग्री का वैल्यू लेते हैं। ओके, फॉर एग्जाम्पल अगर हमें दिया हुआ है 60 डिग्री, उसी के जैसा 90 डिग्री, 75 डिग्री, 120 डिग्री, 240 डिग्री, इन सबको हमको कन्वर्ट करना है radians में, ठीक है। तो radians में कन्वर्शन करने के लिए सबसे पहले हमको करना है 60 का 60 डिग्री हमने लिख दिया नॉर्मली। उसके बाद यहाँ पे एक मल्टीप्लिकेशन होगा, उसके बाद पाई बाई 180, ठीक है। तो इसमें 0 0 कैंसिल हो गया, फिर सिक्स थ्री जा एटीन, तो the answer is pi by three. तो 60 डिग्री को हम लोग रेडियन में पाई बाई थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको इतना समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो चलिए आगे बनाते हैं 90 डिग्री का। 90 डिग्री का होगा, 90 लिखिए, फिर एक मल्टीप्लिकेशन प्रोडक्ट के लिए दीजिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए, फिर pi by 180, as usual 0 0 cancel, nine to जा eighteen, and the answer is pi by two. उसी तरह आप 75 का कर लीजिएगा, 120 का कर लीजिएगा, 240 का कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको 360 का एक दिखा देता हूँ लास्ट, 360 डिग्री का। 360 डिग्री के लिए आपको क्या करना है, पहले देखिए 360 मल्टीप्लिकेशन के लिए डॉट पाई बाई 180, 0 0 कट गया, एटीन टू जा 360, 36। ओके, तो 360 डिग्री का होगा मेरा वैल्यू पाई।
Two pi. Okay, I hope आपको यहाँ तक समझने में कोई भी दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो बस एक नॉर्मल सा तरीका आपको यूज़ करना है, क्या जब भी आपको डिग्री से रेडियन में कन्वर्सन करने के लिए बोला जाए तो आपको पाई बाई वन एटी का यूज़ करना है। पाई बाई वन एटी का यूज़ करके आप हमेशा इसको इजीली डिग्री टू रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब मैं आपको नेक्स्ट Video बनाऊंगा जिसमें आपको देखना है, मैं दिखाऊंगा कि radians टू आप डिग्री में कैसे कन्वर्सन कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching.